आत्म सुधार का सरल पथ सेवा। पाप का परिणाम पाप ही होता है, बुराई का फल बुरा और भलाई का भला, सभी ने इसे स्वीकार किया है। मनुष्य जैसा अभ्यास करेगा वैसा ही वो बनेगा। इसीलिए शुभ की प्राप्ति के लिए, अच्छाइयों की वृद्धि के लिए आचार शास्त्र में परमार्थ, सेवा, दान, पुण्य, विभिन्न उपासना, व्रत आदि को धर्म मानकर उन्हें जीवन में प्रमुख स्थान दिया गया है। यदि मनुष्य अपने जीवन में सुधार चाहे, शुभ की आकांक्षा रखे, तो दूसरों के लिए वही सब करे जो वो स्वयं अपने लिए चाहता है। दूसरों के लिए वही सोचे जो वो अपने लिए सोचता है। दूसरों के दुख दूर करने में, कठिनाइयों में मदद करने में, उनका सुधार करने में, उनके हित के लिए वही प्रयत्न किया जाए जो मनुष्य अपने लिए करता है। इससे मनुष्य के दुख, परेशानियां, उलझनें स्वतः दूर हो जाती हैं, मानसिक गुत्थियां सुलझ जाती हैं। अपनी बुराइयों से सीधे लड़ने पर वे और भी प्रबल होती जाती हैं। ऐसी हालत में उनसे लड़कर विजय पाना कठिन है। अपनी बुराइयों का सुधार करने के लिए उनसे सीधे न लड़कर दूसरों के हित, सेवा, कल्याण में अपनी शक्ति लगानी चाहिए। इससे जो लाभ दूसरों को मिलना चाहिए वो स्वयं को भी सहज ही प्राप्त हो जाता है। परमार्थ, परहित साधन की पुण्य प्रक्रिया में मनुष्य के स्वयं के दोष, बुराइयां भी दूर हो जाते हैं और दोहरा लाभ होता है। अखंड ज्योति, जुलाई उन्नीस सौ तिरसठ, पृष्ठ चौबीस।
अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल Rishi chintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। धन्यवाद।